हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। हम में से हर कोई सपनों से भरा हुआ है। न जाने कितने सपने हैं जिन्हें पूरा करने के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं। कभी सोचा है आपने कि कहाँ से आती है ये ख्वाहिशें? अगर गौर किया जाए तो ये सब हमने कहीं ना कहीं देखा है। सपने और लक्ष्य होना अच्छी चीज़ है, क्योंकि ये हमें और आगे बढ़ने और बेहतर बनने में मदद करते हैं। लेकिन तलाश के इस सफ़र में मैंने भी सीखा है, और वो ये कि सिर्फ कल के सपनों के पीछे ही भागना और अपने आप को, अपने आज को नज़रअंदाज करना ठीक नहीं। सबसे पहले ये ज़रूरी है कि हम अपनी और अपनी ज़िंदगी के तोहफे की कद्र करें। वैसे इतने साल इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करने के बाद मैं भी यही मानती हूँ कि दुनिया में ज़्यादातर इंसान की वैल्यू उसके अचीवमेंट से, उसकी सक्सेस से और उसकी कमाई हुई दौलत से होती है, जो एक हद तक ठीक भी है। लेकिन ये पैमाने भी तो दुनिया ने ही बनाए हैं और ये दुनिया के कामकाज के लिए ही ठीक है। जब बात आती है अपने आप की, तो अपनी खुद की पहचान हमें अपने आप में ही तलाश करने की ज़रूरत है। तलाश के सफ़र में हमने बहुत तरह के टॉपिक्स पर बात की है, लेकिन आज का टॉपिक सपने मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मुझे लगता है कि जब हम काम करना शुरू करते हैं, कई बार हम अपने सपनों को पूरा करने के लिए इतना ज़्यादा अपने काम को टाइम देने लगते हैं कि अपने आप को भूल ही जाते हैं। अगर आज का माहौल भी देखा जाए तो सारे काम टारगेट बेस्ड हैं। इतने देर में आपको इतना काम पूरा करना है, एक प्रोजेक्ट पूरा करते ही दूसरा प्रोजेक्ट उस पे लग जाना है। लेकिन एक और प्रोजेक्ट है हमारे पास, उसका क्या? जो है ये जिंदगी। आखिर इसको भी तो पूरा करना है। और ऐसा तो नहीं है ना कि हम साठ साल तक सिर्फ काम करेंगे और उसके बाद जिंदगी जिएंगे। जिंदगी को अहमियत जिंदगी के रहते ही देनी होगी, तभी हम किसी सफलता का दावा कर सकते हैं। आपको लग रहा होगा कि मैं कुछ ज़्यादा ही बड़ी-बड़ी बातें कर रही हूँ। दरअसल ये सब मैंने आपके साथ तलाश के इस सफ़र पर ही तो एक्सप्लोर किया है और इस सफ़र का हिस्सा बनकर मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि यहाँ हर बार कुछ नया सीखने को, कुछ नया तलाशने को मिलता है मुझे।
जो तिल माही तेल है, जो चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। अगर इस संसार की हालत को देखते हुए अगर कोई प्रश्न उठता है तो वो ये प्रश्न उठता है कि शांति क्यों नहीं है हमारे पास, क्यों आज लड़ाइयां हो रही हैं? लड़ाई अगर खत्म भी हो जाए तो लड़ाई के इफेक्ट्स खत्म नहीं होते हैं। लोगों में गुस्सा है, लोग परेशान हैं, आगे कैसे निकलेंगे? गुस्सा जो हमारे में है, ये थोड़ी है कि हम घर छोड़ देते हैं उसको जब दिन में चलते हैं। गुस्सा हमारे साथ हमेशा चलता है, हंसी हमारे साथ हमेशा चलती है, गुस्सा हमारे साथ हमेशा चलता है, ईर्ष्या, द्वेष, प्यार, काइंडनेस, कंपैशन, ये सारी चीजें अच्छी और बुरी हमारे साथ हमेशा चलती है। जहां हम जाते हैं इनके बिना नहीं जा सकते। ये गुस्सा कोई ऐसी चीज नहीं है कि इसको निकाल करके रख दिया कि अब मैं गुस्सा नहीं होऊंगा। वो गुस्सा साथ में है। दरवाजा बंद किया, औरों को तो आपने कह दिया कि अंदर तुम नहीं आ सकते हो, परंतु तुम्हारे साथ अंदर क्या क्या आ गया है क्या तुमको मालूम है? जब अपने कमरे में रात को सोने के लिए जाते हो आप, दरवाजा बंद कर देते हो ताकि स्ट्रेंजर कोई अंदर ना आए, आपको डिस्टर्ब ना करे कोई, नहीं इसलिए तो बंद करते हैं दरवाजा, कोई डिस्टर्ब ना करे, आपकी प्राइवेट स्पेस है, कोई डिस्टर्ब ना करे। पर असली में डिस्टर्ब करने वाले तो सब आ गए आपके साथ। फियर वो तो आ गया अंदर, भूत आया है नहीं ये नहीं मालूम, पर भूत का डर तो आ गया साथ में, वो तो साथ में ही सोएगा। मॉडेस्टी के लिए कपड़े पहनते हैं ताकि हमको कोई देख ना ले, जिस हालत में हम नहीं दिखाना चाहते हैं अपने को।
गुस्से से मॉडेस्टी क्या उठाएंगे आप? जब आप गुस्सा होते हैं, यू आर नेकेड, नंगे हैं आप। उस समय आपके पास कोई बैरियर नहीं है, आप वो कह रहे हैं जो आप कहना नहीं चाहते हैं। आप उस तरीके से बिहेव कर रहे हैं जिस तरीके से आप नहीं चाहते हैं कि कोई आपको देखे, फिर भी हो रहा है, क्योंकि ये गुस्सा साथ में गया। तो जब दरिया महाराज ने कहा कि दरिया सोया सकल जग जागत नहीं है कोई, हम सब सो रहे हैं एक नींद में, और सिर्फ हमारे पास इसका एक एक्सक्यूज है कि नहीं जी मेरी तो आंखें खुली हुई हैं, मैं सो थोड़ी रहा हूं, मैं तो बैठा हुआ हूं, अपनी कुर्सी पे बैठा हूं, मेरी आंख खुली हुई है, मैं सुन रहा हूं, मैं देख रहा हूं। आप कैसे कह सकते हैं कि सो रहा हूं? और जब आप सो रहे होते हैं तो क्या क्या नहीं होता है, हवाई जहाज में उड़ रहे हैं साहब, अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पार्टी में हैं और गर्लफ्रेंड है ही नहीं, बॉयफ्रेंड के साथ बात हो रही है, ना सेल फोन है ना बॉयफ्रेंड है। दरिया सोया सकल जग, क्या सपना है क्या सपना नहीं है, क्या सपना है क्या सपना नहीं है, ये हमको नहीं मालूम। इतना हमको मालूम है कि आपका जन्म हुआ। ये कैसे मालूम है हमको? भला बताइए। देखिए एक दूसरे को देखिए जो आपके आसपास है, वो इसलिए बैठे हैं कुर्सी पे, आपको इसलिए दिखाई दे रहे हैं वो कि उनका जन्म हुआ। जन्म नहीं होता और फिर दिखाई देते तो फिर वो बात प्रॉब्लमेटिक है, फिर आप हिलूसिनेट कर रहे हैं। तो जन्म हुआ और आज आप जीवित हैं, आज आप जीवित हैं। और क्योंकि आप जवान हैं, आपको ये बात पसंद नहीं आएगी कि एक दिन आप जीवित नहीं होंगे। आप उन्नति करना चाहते हैं, आप, आप ब्राइट फ्यूचर चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इस, इस, इस इंस्टीट्यूशन से आप ग्रेजुएट हो, अगर यू नो विद ऑनर्स उतना ही बढ़िया रहेगा, और आपको अच्छी नौकरी मिले और आपको अच्छा जॉब मिले ताकि आप खूब धन कमा सकें।
फिर मजा ही मजा होगा, क्योंकि पैसा ही पैसा होगा। और होता क्या है आप, क्या आपको मालूम है क्या होता है असली में, क्या होता है? क्योंकि हम उन लोगों से भी बात करते हैं, उन लोगों को भी हम सुनाते हैं, उन लोगों से भी हम चर्चा करते हैं। तो होता क्या है कि एक आदमी है, ग्रेजुएट किया, अच्छी जॉब नौकरी ढूंढी, कंपनी के पास गए, तो कंपनी ने सारी क्वालिफिकेशंस देखी और कहा कि ठीक है, आप हमको अपनी एक्सपर्टीज ऑफर कीजिए, हम आपको पैसा ऑफर करेंगे। क्योंकि ट्रेड ये है कि आपके हैं सपने जो आप पूरा करना चाहते हैं। अब उस सपने में क्या-क्या है? बीच बंगला है, बढ़िया अपार्टमेंट है, गाड़ी है, वाइफ है, चिल्ड्रन है, जो भी आपका सपना है, है। और ये बात भी निश्चित है कि बॉली हॉली ऑर्गेनाइजेशन जो है, बॉलीवुड और हॉलीवुड, उसको मैं बॉली हॉली ड्रीम्स कहता हूं। बॉली हॉली ड्रीम्स का काफी कुछ योगदान है आपके सपने में। बॉली हॉली, बॉली हॉली ड्रीम्स जो बॉली हॉली में नकली हैं, जो बॉली हॉली में नकली हैं, सेट्स हैं, सिर्फ सेट्स। और आजकल तो ग्रीन स्क्रीन चालू कर दिया है, तो उसमें तो सारा कंप्यूटर एनिमेशन है, उससे बनते हैं आपके सपने, और आपके लिए आप लगे रहेंगे उनको साकार करने के लिए। और सपने हाँ चालू कहां से हुए, उनमें कोई असलियत नहीं थी। ठीक है, ट्रेड है, आप अपना समय, अपना दिमाग, अपना एफर्ट उस कंपनी को देंगे और वो कंपनी आपको देगी पैसा ताकि आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकें। कॉन्ट्रैक्ट साइन, आपके मुंह में स्माइल, यस। होता क्या है असलियत में, क्या होता है? ये तेल गरम हो गया, अब इसमें पकोड़े तलेंगे।
और होगा ये कि कंपनी कहेगी आप हमको अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। किसी ने मैथ पढ़ी है? अगर हंड्रेड परसेंट गया कंपनी के पास, तो आपके लिए क्या बचा? और कब से हंड्रेड एंड वन परसेंट चालू हो गया जी? आपको फिजिक्स का लॉ तोड़ना पड़ेगा हंड्रेड एंड वन परसेंट बनाने के लिए। और पहली सेमिनार जो आप अपनी कंपनी के लिए अटेंड करेंगे उसमें आपको यही समझाया जाएगा, you must give a hundred percent. आप अपने ड्रीम्स के पीछे लगे रहेंगे, कंपनी आपके पीछे लगी रहेगी, ड्रीम्स तो ये तो हो गया, रेस हो रही है टर्न अराउंड में, राउंड अबाउट में, एक गाड़ी आगे एक गाड़ी पीछे। अब जब चलने लगे चक-, चक्कर में, तब कौन सी गाड़ी आगे है, कौन सी गाड़ी पीछे है, कौन सी गाड़ी बीच में है, अब क्या पता लगेगा, क्या पता लगेगा, कुछ नहीं पता लगेगा। और होता क्या है कि आदमी टायर्ड होता रहता है, टायर्ड होता रहता है, टायर्ड होता रहता है, टायर्ड होता रहता है, और कंपनी कहती रहती है hundred percent please, hundred percent please, hundred percent please, hundred percent please. अब उसके पास सिर्फ निन्यानवे बचा है देने के लिए, उसके बाद फिर अस्सी बचा है देने के लिए, उसके बाद फिर सत्तर बचा है देने के लिए, और फैमिली के लिए जीरो। और फैमिली उससे अलग होने लगती है, एलियनेट होने लगती है, वो अपने से एलियनेट होने लगता है, और फिर कंपनी की क्या जरूरत है ऐसे आदमी की? उनको सिर्फ एक कागज का टुकड़ा फाड़ना है and the contract is finished. ये सारे चैलेंजेस हैं आपके पास, और ये सारे चैलेंजेस सारी जिंदगी भर बने रहेंगे। ये चैलेंजेस जानते हैं आप कब खत्म होंगे? जब ये श्वास खत्म होगी। छाता क्या करता है? बारिश को रोक देता है? नहीं, छाता बारिश को नहीं रोकता है, छाता आपको भीगने से बचा सकता है।
अपनी ज़िंदगी के अंदर छाता लेके चलना सीखिए। चिंताओं को आप ख़त्म नहीं कर सकेंगे, चिंता तो रहेगी, पर चिंता का जो इल इफेक्ट है उसको आप रोक सकते हैं। मैं कह रहा हूं, बी आर्म्ड फॉर रियलिटी, सच्चाई के लिए तैयार होकर के जाना। उस मैदान में, लड़ाई के मैदान में अच्छी बात नहीं है कि सिर्फ अजी मैं तो देखने के लिए निकला था, नहीं, तैयार होके जाना। तैयार होने का क्या मतलब है? Yes, you need education, education होनी चाहिए साथ में, but you also need you and you need the wisdom. और क्या विस्डम? कि मैं सोऊंगा नहीं, मेरे को जगना जरूरी है, मेरे को जगना जरूरी है, मेरे को ये पहचानना जरूरी है कि मेरी, मेरी नीड्स क्या हैं, मेरा हृदय, मेरा हार्ट मेरे से क्या मांगता है। हृदय सुना होगा ना आपने, हार्ट कभी पूछा आपने? कभी पूछा आपने हार्ट होता क्या है? ये जो, जो धुक धुक करता है, यही हार्ट है। अगर ये हार्ट है तो गड़बड़ है, क्योंकि ये तो कई बार रुक जाता है, कार्डियक इंफ्रैक्शन, फिर उसको स्टार्ट करना पड़ता है। गुदंग, गुदंग। हार्ट है क्या? मैं आपको बताता हूं। Heart is the place where the courage in you resides. हृदय वो जगह है जहां मनुष्य का असली साहस बसता है, बचता नहीं है, बसता है। Heart is the place where the clarity resides. Heart is the place where the goodness in you resides. Heart is the place where the kindness in you resides. That's your heart.
और उस हृदय को अपने साथ लेके चलें। आपकी जो जिंदगी है 36,500 डेज की, इसमें आप एक भी दिन बर्बाद कर नहीं कर सकते। नवंबर 5 2015 कब वापस आएगा? कब? कभी नहीं, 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 कभी नहीं। और ये मैं लोगों से पूछता हूं कि जब आपने इस सवेरे सवेरे जब आप उठे तो आप तैयार थे इस दिन के लिए? आप तैयार थे इस दिन के लिए? मैं ऐस, ऐस, एक ऐसा जीवन जीन, ऐसा दिन जीने के लिए जा रहा हूं जो कभी वापस नहीं आएगा। अगर ये होता तो अलार्म क्लॉक्स में स्नूज बटन नहीं होता। स्नूज बटन होता है ना अलार्म क्लॉक में, पाँच मिनट और, हाँ पाँच मिनट और, थोड़ा सा, थोड़ा सा, और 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 जो सेल फोन में भी अलार्म क्लॉक लगाया उसमें भी स्नूज, क्योंकि उठने के लिए तैयार नहीं। हाँ हाँ हाँ। तो जब इस तरीके से हम अपना जीवन जिएंगे तो फिर होगा क्या? असली टेक्नोलॉजी शांति के लिए आपके हृदय में है। असली टेक्नोलॉजी शांति के लिए हर एक मनुष्य के अंदर है, पर उसको अपॉर्चुनिटी चाहिए कि वो टेक्नोलॉजी आगे आए और हम क्लैरिटी के साथ वो स्टेप्स अपनी जिंदगी के अंदर लेना शुरू करें जिसमें कि एक दूसरे के लिए जगह हो, लोग शांति से रह सकें। ये नहीं कि जो हमारी एबिलिटीज़ हैं उनको हम ऐसी चीज़ों के लिए इस्तेमाल करें कि हम एक दूसरे को मारने के लिए तैयार हैं और मारने में trillions and trillions of dollars खर्च करने के लिए तैयार हैं, पर शांति की तरफ एक पैसा नहीं। लकीली, फॉर्चुनेटली, लड़ाई के लिए तैयारी करनी पड़ती है, शांति के लिए कुछ करना नहीं पड़ता है। लड़ाई के लिए लड़ना पड़ता है, शांति के लिए सिर्फ आनंद में रहने की जरूरत है। शांति तुम्हारे अंदर है। जो तिल माही तेल है, जो चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग।
अब जरा सोचिए इसके बारे में, अगर तिल में तेल है, अब कोई कहे कि प्रूव कीजिए, तिल में तेल है तो उसमें आप पकौड़े तल सकते हैं? तिल के तेल में तो तल सकते हैं, तिल में तल सकते हैं? अगर अपनी कढ़ाई में तिल डालें और उसके ऊपर डालें बेसन को बना करके और फिर उसमें गोभी डाल करके उसको डालें तो आप समझते हैं कि पकौड़े तल जाएंगे। तो इसका मतलब है कि तिल में तेल नहीं है। चकमक में आग, चकमक को लकड़ी के ऊपर रख दीजिए, एक हफ्ते के लिए रख दीजिए, फ्लिंट, चकमक फ्लिंट, तो आप समझते हैं कि वो आग लग जाएगी? नहीं लगेगी। इसका मतलब चकमक में आग नहीं है, तिल में तेल नहीं है। है विधि की बात है, विधि, method, you have to know the विधि। अगर विधि के मालूम है तो आप तिल में से तेल निकाल सकते हैं और उस तेल में आप अपने पकौड़े बना सकते हैं। और अगर आपको मालूम है विधि तो आप उस चकमक में से आग निकाल सकते हैं और उस लकड़ी को जला सकते हैं। जहां भी आप जाएं, याद रखिए, अशांति भी आपके साथ है और शांति भी आपके साथ है। जिम्मेवारी हो या ना हो, दोनों चीज आपके साथ हैं और आपको उस चीज की जरूरत है, उस शांति की जरूरत है। शांति तो हमेशा ही आपके साथ है। जब आप अशांत हैं तब भी आपके अंदर है। पर अगर शांति को तुम अपने करीब रखोगे तो वो मिलेगी, अशांति को अपने करीब रखोगे वो तुम्हारी दोस्त बनेगी। तो तुम किसकी संगत रखते हो? शांति की संगत रखते हो, अशांति की संगत रखते हो?
जिस चीज़ की हमें तलाश है वो हमारे अंदर ही है। हर बार इस संदेश को प्रेम रावत जी बहुत ही सरलता से समझाने की कोशिश करते हैं। उनका कहना है कि इस जीवन में आनंद की खोज करने की ज़रूरत नहीं, उसे अपने अंदर महसूस करने की ज़रूरत है। वो कहते हैं कि अगर शांति को सही मायने में समझना है तो शांति का अनुभव ज़रूरी है। उनका ये शांति का सफ़र लगभग छः दशकों से पूरे संसार में चल रहा है। शांति के उपहार को आप भी अपने जीवन में अपना सकते हैं।
तो अगर आप उनके संदेश सुनना चाहते हैं तो उनके संदेश से जुड़े राज विद्या केंद्र और अंजन के इन YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही टाइमलेस टुडे नाम का ये ऐप भी एक आसान तरीका है जिसके ज़रिए हम उनके संदेश के वीडियोस, इंटरव्यूज, कोट्स देख, सुन और पढ़ सकते हैं। उनके ऑफिशियल वेबसाइट prem rawat dot com पर जाकर भी उनके संदेश से जुड़ सकते हैं। फिलहाल मुझे यानी श्रुति पनवर को दीजिए इजाज़त और हमारी ये तलाश जारी रहेगी। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी जिंदगी से जुड़ी कुछ और खूबसूरत बातें करने के लिए। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।